गोगा जी का जीवन परिचय, गोगा जी का इतिहास। उपनाम सांपों के देवता, जाहरपीर, जीवित पीर, गोगापीर, नागराज भी कहते हैं। जीवनकाल नौ सौ छियालीस ई से एक हजार चौबीस ई। गोगाजी का जन्म। गोगाजी का जन्म ददरेवा चुरू में एक हजार तीन विक्रम संवत नौ सौ छियालीस ई में भाद्रपद कृष्ण नवमी को हुआ था। पिता जेवर जीवराज चौहान गोगाजी के पिता थे। माता बाछल गोगाजी की माता थी। पत्नी केलम दे कोलुमंड के बुडोजी राठौड़ की पुत्री थी, गोगाजी की पत्नी थी। गोगाजी के पुत्र केसरिया कुंवर जी, इन्हें भी लोक देवता के रूप में पूजा जाता है। कोष्टक। गोगाजी के पौत्र सामंत चौहान। गोगाजी के गुरु गोरखनाथ। वाहन नीला घोड़ा गोगा बापा। गोगाजी की ध्वजा निशान। गोगाजी का प्रतीक चिन्ह भाला लिए घुड़सवार व सर्प। गोगाजी के सहयोगी भज्जू कोतवाल जवाहर पांड्या। गोगाजी रसावला के लेखक बिठू मेहा। गोगाजी के बारे में कहावत गांव गांव खेजड़ी गांव गांव गोगा। इनकी माता बाछल को पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद गुरु गोरखनाथ द्वारा दिया सुगंधित पदार्थ गुगल से हुआ था। गोगा जी को गुरु गोरखनाथ व महमूद गजनवी के समकालीन माना जाता है। गोगा जी का पत्थर पर उत्कीर्ण सर्प मूर्ति युक्त पूजास्थल थान प्रायः गांवों में खेजड़ी वृक्ष के नीचे होता है। हिंदू इन्हें नागराज तो मुस्लिम इन्हें गोगापीर के रूप में पूजते हैं। गोगा के गीत छावली कहलाते हैं। गोगा जी का मंदिर मेरी कहलाता है। गोगा जी की आराधना में श्रद्धालु सांकल नृत्य करते हैं। गोगा जी का मुख्य मंदिर ददरेवा चुरू, ये स्थान शीर्षमेड़ी कहलाता है। युद्ध में लड़ते वक्त गोगा जी का सिर यहीं गिरा था। ये गोगा जी का जन्म स्थान भी है। यहाँ पर भाद्रपद कृष्ण नवमी को मेला भरता है। गोगामेड़ी ये हनुमानगढ़ में है। ये स्थान धुरमेड़ी कहलाता है। यहीं पर लड़ते हुए गोगाजी का धड़ गिरा था। गोगामेड़ी का निर्माण फिरोजशाह तुगलक ने करवाया था तथा वर्तमान स्वरूप बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह जी ने बनवाया था। गोगामेड़ी की बनावट मकबरेनुमा है। डयोढ़ी पर बिस्मिल्लाह अंकित है। यहीं पर गोरख तालाब बना है। गोगामेड़ी में एक हिंदू और एक मुस्लिम पुजारी चोयल मुसलमान रहता है। गोगाजी का मेला हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है। गोगाजी की ओल्डी सांचौर जालौर। गोगाजी ने महमूद गजनवी के साथ एक हजार चौबीस ई में युद्ध किया था। महमूद गजनवी ने गोगा जी को जाहरपीर की उपाधि दी, अर्थात साक्षात देवता के समान प्रकट होने वाला कहा था। इस युद्ध का वर्णन कायम खां रासों में किया है। हिंदू इन्हें विष्णु का अवतार मानते हैं। सर्पदंश के उपचार में गोगा जी की आराधना की जाती है। इनके गुरु गोरखनाथ ने ही इन्हें सांपों की सिद्धि प्रदान की थी। नोट: रणकपुर प्रशस्ति व दयालदसरी ख्यात के अनुसार गोगाजी ने गायों को बचाने के लिए अपने मोसेरे भाइयों अर्जन व सुरजन के विरुद्ध भीषण युद्ध किया व वीरगति को प्राप्त हुए।
इसलिए योद्धा के रूप में इनकी पूजा होती है। गोगा राखड़ी हल जोतने से पूर्व हल व हाली के नौ गांठों की गोगा राखड़ी बांधी जाती है। रक्षाबंधन के दिन बांधी गई राखियां गोगा नवमी के दिन खोले जाने की परंपरा है। गोगाजी की प्रथम शादी उत्तर प्रदेश में हुई थी। गोगाजी के मेले में राजस्थान के बाद सर्वाधिक अनुयायी उत्तर प्रदेश से ही आते हैं, जो पीले वस्त्र पहनकर आते हैं, जिन्हें पूर्बिया कहते हैं। कायम सिंह गोगाजी की सत्रहवीं पीढ़ी में कायम सिंह चौहान हुए, जिन्हें मुसलमान बनाया गया, जो कायम खां बन गए। इनके ही वंशज कायम खानी मुसलमान हैं। कायम खानी आज भी गोगाजी को अपना पूर्वज मानते हैं। गोगाजी के विवाह के समय ही उनकी पत्नी केलम दे को एक सर्प ने डस लिया, जिससे क्रोधित होकर गोगाजी ने आग पर कढ़ाई में तेल डालकर अपनी सिद्धि का प्रयोग करते हुए मंत्रों का उच्चारण करना शुरू किया, जिससे संसार के सभी सांप गर्म तेल की कढ़ाई में आकर गिरने लगे। तब सांपों के रक्षक तक्षक नाग ने गोगाजी से माफी मांगी, केलम दे का जहर चूसकर पुनः जीवित किया और गोगाजी को सांपों के देवता के रूप में पूजे जाने का आशीर्वाद दिया। गोगाजी की मृत्यु के संबंध में मत है कि कहा जाता है कि इनके मौसेरे भाइयों अर्जन व सुरजन ने भूमि बंटवारे को लेकर नाराज होकर इनके इलाके की सारी गायें घेर कर।